नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका medical guru यूट्यूब चैनल पर। आज हम Sumo Tablet के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। Sumo Tablet का मुख्यतः उपयोग दर्द की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। आइए Sumo Tablet के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह टैबलेट कैसे काम करती है, कहाँ इस्तेमाल होती है, इस टैबलेट के क्या बेनिफिट्स है, क्या side effects है, इस टैबलेट से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे, तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। अल्केम लैबोरेटरीज कंपनी की यह पंद्रह टैबलेट की स्ट्रिप आपको एक सौ तेरह रुपये पचास पैसे में किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगी। बात करते हैं इसमें मौजूद कंटेंट के बारे में। Sumo Tablet में Nimesulide बीपी सौ एम जी और Paracetamol I P तीन सौ पच्चीस एम जी यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद Nimesulide यह ब्रेन से निकलने वाले उन केमिकल मैसेंजर को रोकता है जो सिरदर्द का कारण बनते हैं, और Paracetamol यह बॉडी में मौजूद उन केमिकल मैसेंजर को रोकता है जो बुखार और दर्द का कारण बनते हैं। बात करते हैं इस टैबलेट के uses की। डॉक्टर इसे किन किन समस्या में इस्तेमाल करते हैं। इस टैबलेट का उपयोग सिर दर्द, बुखार, मांसपेशियों का दर्द, बदन दर्द, दांत का दर्द, कान में दर्द, मेंस्ट्रुअल साइकिल में होने वाला दर्द, गांठियों का दर्द, कमर दर्द, जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, सूजन, माइग्रेन, माइग्रेन यानी कि आधा सिर दर्द, इन सभी समस्या में डॉक्टर इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। बात करते हैं इस टैबलेट के dose के बारे में। आप अपनी समस्या और एज बताकर इस टैबलेट का dose अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से पूछ ले। याद रखें दोस्तों, इस टैबलेट का इस्तेमाल अपने डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही करें। अडल्ट व्यक्ति इसे दिन में दो बार खाना खाने के बाद सुबह और शाम ले सकता है। बात करते हैं इस टैबलेट से होने वाले साइड इफेक्ट की। यदि आपको इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो आपको साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि आपको बताए गए side effects महसूस हो तो डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। इस टैबलेट से आपको मितली, उल्टी, पेट दर्द, अपचन, दस्त, चक्कर आना यह side effects हो सकते हैं। बात करते हैं यह टैबलेट लेने से पहले हमें क्या क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपको इस टैबलेट में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो इस टैबलेट का इस्तेमाल ना करें। यदि आप कोई और मेडिसिन या फिर दर्द की दवा ले रहे हो तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में ज़रूर इन्फॉर्म करें। यदि आपको लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई भी समस्या हो तो इस टैबलेट का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करें। यदि इस टैबलेट का इस्तेमाल गर्भवती महिला को करना हो तो गायनाकोलॉजिस्ट की सलाह के अनुसार इसका इस्तेमाल करें। यह टैबलेट लेने से पहले या फिर बाद में अल्कोहल का प्रयोग ना करें। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और Medical Guru चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।